लीगल डिक्टेशन चालीस शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट। प्रकरण के संक्षिप्त तथ्य इस प्रकार हैं कि संजीवनी अस्पताल कॉमा झालावाड़ में आईसीयू वार्ड में भर्ती सुनील कोष्टक मृतक कोष्टक पुत्र रामलाल कॉमा जाति किराड़ कॉमा उम्र 45 वर्ष कॉमा निवासी चतरपुरा कॉमा पुलिस थाना सदर कॉमा राजस्थान ने पर्चा बयान इस आशय का दिया कि दिनांक तीन सात दो हज़ार बीस को करीब छः पीएम पर वह और उसका लड़का रोहित व मोहित पिकअप गाड़ी में जयपुर हटवाड़ा से दो गाय ब्याही हुई साठ हजार रुपये में खरीद कर उनके गांव खानपुर कॉमा झालावाड़ लेकर जा रहे थे विराम। वे गाय बेचने के लिए लेकर आए थे विराम। करीब छः बजे झालावाड़ पुलिया के आगे निकलते ही करीब दस आदमियों ने उनकी पिकअप गाड़ी को रुकवा लिया और उनसे गाली डैश गलौच करने लगे तथा मारपीट शुरू कर दी कॉमा मारपीट करते समय ये लोग आपस में Amit comma Ravi comma Sumit comma व विजय नाम बोल रहे थे तथा अपने आप को विश्व हिंदू परिषद एवं बजरंग दल का कार्यकर्ता कह रहे थे कॉमा सभी व्यक्ति अपना डैश अपना नाम बता कर कह रहे थे कि जो भी झालावाड़ में होकर गुजरेगा कॉमा उसके साथ ऐसे ही मारपीट करेंगे विराम पैरा चेंज। इन लोगों ने उनके साथ लाठी डैश डंडों व घूंसों से मारपीट कर उनके कपड़े फाड़ दिए कॉमा उनकी जेबों में रखे पैसों को भी ले गए और जब वे घायल होकर सड़क पर पड़ गए तो उनकी पिकअप गाड़ी को भी इन लोगों ने तोड़ दिया विराम। उसी समय उनकी दूसरी पिकअप गाड़ी आ गई कॉमा जिस पर दीपक व दिनेश थे कॉमा जिसमें तीन गायें थी विराम। उनके साथ भी इन लोगों ने मारपीट की तथा उनके पैसे भी छीन कर ले गए विराम। मारपीट में उसके सिर व मुंह पर गंभीर चोटें आई हैं विराम। फिर पुलिस आ गई कॉमा पुलिस ने उन्हें एम्बुलेंस में बैठाकर इलाज हेतु संजीवनी अस्पताल में लाकर भर्ती करवा दिया विराम। मारपीट के समय कुछ लोगों ने उनके मोबाइल से फोटो लिए थे इत्यादि विराम। पैरा चेंज। उक्त पर्चा बयान के आधार पर मुकामी पुलिस थाना झालावाड़ ने एफ I R number एक ऑब्लिक दो हज़ार बीस कॉमा अंतर्गत धारा एक सौ तियालीस कॉमा तीन सौ तेईस कॉमा तीन सौ इकतालीस कॉमा तीन सौ आठ कॉमा तीन सौ उन्यासी व चार सौ सत्ताईस भारतीय दंड संहिता के तहत दर्ज कर अनुसंधान प्रारंभ किया गया विराम। पैरा चेंज। मुकामी पुलिस द्वारा बाद आवश्यक अनुसंधान अभियुक्तगण Rahul comma Chhotu Kumar comma Sumit Sharma comma Vijay comma Golu तथा दिलीप के विरुद्ध धारा एक सौ सैंतालीस कॉमा तीन सौ तेईस कॉमा तीन सौ इकतालीस कॉमा चार सौ सत्ताईस कॉमा तीन सौ आठ कॉमा तीन सौ दो व तीन सौ उन्यासी भारतीय दंड संहिता के तहत अपराध बनना प्रथम दृष्टया साबित पाया विराम।
विद्वान अधिवक्ता मुलजिमान की ओर से मुख्य रूप से यह बहस की गई है कि मृतक सुनील हृदय रोग से पीड़ित था और जिन डॉक्टर्स ने भी इस बात को कहा है कि वह हृदय आघात से मर गया कॉमा वे डॉक्टर्स भी अभियोजन पक्ष की ओर से पेश किए गए हैं। विराम स्टॉप। धन्यवाद।